तो शात्यों हम आज कल पढ़ेते हम लोग NGT तक पढ़े थे 18 अक्टूबर 2010 तक पढ़े थे लेकिन सात्यों उश्य पहले मैं बात करता हूं तो आज का मडिवेशन है कि खामोसी छाज आएगी छातों पर मेला लग जाएगा जिस दिन तू स्लेक्ट होकर अपने घर आएगा तो सात्यों धुमा धुमा उड़ा देना है पडियावरन को इस जुनून को कम नहीं उने देना है क्योंकि मोटिवेशन ही जुनून ही परहाई को करवाता है हम लोग नहीं पढ़ते मेरा जुनून पढ़ता है इसलिए मैं सात्यों पहला बात करता हूं तो आपको बताया ही हूं एंजी टी की अस्थापना 18 अप्डुबर 2010 को हुआ था वहां तक हम कल कर चुके हैं आंगे बढ़ते हैं दिभीन संगठन एवं संस्थान नाया लूशेंट के पेज नम्मर 136 पुराना लूशेंट में है भी नहीं है सब तो बात करते हैं पहला नम्मर है साथियो संजुक्त राष्ट पढ़िया वरन कार्जक्रम यूनाइटेड नैसन इंवार्मेंट प्रोग्राम इसका अस्थापना 5 जून 1972 को हुआ और इसका रजधानी है केनिया के नैरोबी में मुख्याले कहा है केनिया के रजधानी नैरो में लेकिन सबसे इंपोर्टेंट बात है कि यू एंडिपी की आस्थापना 22 दिसंबर 1965 को नीवार्म में किया गया था कहां किया गया था कि दोनों को पैरलल याद करेंगे यू एंडिपी 1965 नियॉर्क मारेंगे यू एंडिपी इनवार्मेंट से है के निया के नैरोबी जब पढ़ियावरन के बिनास कीजिएगा ना तो रोने आएगा रोड़ आएगा इसलिए जो भी लोग देख रहे है तो पिर जरूर लगाईएगा ताकि मेरा पढ़ियावरन बचे बैलेंस रहे तो यू एंडिपी बताइए कब हुआ मेरे भाई पांच जून दूप अब सेगेंड पढ़ है राश्टिये पढ़ियावरन अभ्यांत्री के सोध सांस्थान इतला लंबा नहीं आता उस सोट पर पूशता है नीरी का मुख्याले और नी से नीरी या ना नागपुर में होगा आप लोग कोई दिक्कत नहीं नहीं हो रहा है नीरी का फुल्प्रम पुछेगा दोस्ट तो बुलेगे नैस्नल इनवार्मेंट इंजिनियरिंग रिसर्च इंस्टोर्ट तो याद रिखिएगा अदम स्टैलिट मोड में याद किये नीरी की नागपुर में और नीरी का मुख्याले भी कहां है मुगे नागपूर इसे याद रखना है ठकना मना है भाई और आगए कि मैं बात करता हूँ इसकी अस्थापना का मुख्य उदेश क्या है वाटर सप्लाई और सीबरेज पलान एवं अध्योगिक प्रदूसरन से स्वंदित विमार्यों के रोक ठाम के लिए शुद्ध एवं बीकास अरे भया इनवारिमिंट के बा चाहिए दिवारीमारी के रोक ठाम के लिए हैं और याद रखना मेरे भाई किस मांत्राले के धिन काम करता है यह अवश्य याद रखना मेरे भाई और आगे आते हैं राश्ठिय पढ़ियावरन प्राधिकरण इसका पुरा नाम राष्टिये पडियावर्ण अपीलिये प्राधिकरन है और इसकी आस्थापना राष्टिये प्राधिकरन अधिनियम 1997 की गई पुछे राष्टिये पडियावर्ण प्राधिकरन की आस्थापना कब किया गया किस अधिनियम प्रियो प्लस फाइब कहा हुआ है कल पढ़े होंगे तो आप जरूर कॉमेंट में उत्तर दीजिएगा उम्मीद है कि आप जरूर उत्तर दीजिएगा हम आंगे मैं बढ़ता हूं भाई इसका गठन वन एवं पर्यावरन मंत्रा लेके दोड़ा किया गया है और इसका अस्थापना का उदेश क्या है पर्यावरन सरक्षन दिनियम 1986 के तहत छेत्र के प्रतीबंद हे तू किसी भी उदेश संचालन या प्रक्रियाओं कि स्रेनी के समन्द में अपील के शुनवाई कर सब्सक्राइब करेंगे कहां पर जाके अपील करेंगे कहां पर जाके राश्टी अपील कर देना चाहिए नहीं तो अपील करेंगे अब आते हैं दोस्त दिश्वे मौशम विज्ञान संगठन याद रखना मेरे भाई कि विश्वे मौशम विज्ञान संगठन की यह इंपॉर्टेंट नहीं यह ना कि कहां पर है कहां पर ने बस जिनेवा याद रखना है स्विट्जर लेंड में जिनेवा में याद रिखेंगे विस्वे मौषम बिज्ञान शंगर्ठन का हेड़ को है और 211 में शुरूबा यह नहीं वर रखना है यादगे लास थो 17 ओम मार्चंग को बिजबे मौषम क्याने बिज्जर लेंड को अस्थित्व में के वाई मंदल की दाशा और विभार का अधियान तरना आगे चलते हम लोग परियावरन संद्रक्षन एजेंसी इन्वाइर्मेंटल प्रोटेक्शन आजेंसी इसकी अस्थापना दो दिसंबर को अमेरिका के संग्य अजेंसी है परियावरन संद्रक्षन एपिये बोलते हैं कि एपिये की अस्थापना कब हुआ दो दिसंबर 1970 को हुआ और इसका सबंद मानो स्वास्त एबं परियावरन सबंदी नियमों के निर्मान एबं प्रवर्तन से है नोट नंबर बहुत दिन पर नोट आणा है जिसका नोट नंबर नोट आगिया है तो गैर सरकारी परियावरन संगठन ग्रीन पेस एंटरनेशनल का मुख्या अपना नाम भूल जाना भाई लेकिन इंटरनेशनल का मुख्याले मत भूलना नीदर लेंड के रज़्दानी एंश्टरम में है और इसके कर्याले पच्छबं से अभिक रेसों में अस्थापित है उत्रा कुछ नहीं याद कर रहा है आपको क्या खाली याद कर रहा है इसक एंस्टरडम नीदर लेंड में और याद करना भीडे भाई मैं एक बात बताता हूं कि नार्वे और नीदर लेंड का राष्ट ये चीन जो है सेड़ है बच्चा में एक गीत गाते थे नानी तेरी सेड़नी के मौर ले गया बाकी जो बचा चुर ले गया तो याद बच्चा को पराना चाहिए इसके कट्चा कर्याले 55 से अधिक देश में हैं बात करता हूं भाय संजुक्त राष्ट पढ़ियावरन का इस से हम यू एन इपी तो कल ही पर थे भाई कि यू एन इपी कि अपना पांच जून नीस सब बहुतर को और स्टॉकम से मिलन भीवा था जून नीस सब बहुतर में अब फिर तो वह ही बतवा है घुमा फिरा के फिर वह नहीं आ रहा है इस सब आसान है यार पढ़ियावरन पढ़ियावरन को बचा के रखिये आएगा इस बात को याद रिखिएगा इसकी अस्थापना 1972 में हुआ और इसका मुख्याले कहा है जन्या के नए रोभी में है मानू पढ़ियावरन सबंधी ओधारना आदी काल से लेकर वर्तमान काल तक मानो और पढ़ियावरन के मद्ध सबंध प्रस पर सहभागिता स्वालंबन प्राधारित रहा है बिभीन बिचार को भगौलिक वीदो एवं पड़ियावरन वीदो ने मानो पड़ियावरन के मद्ध बदलते स्वंध में को एक बिचार धरा की रूप में बिस्लेशित किया जो पड़ियावरन के बिभीन अधरना की रूप में प्रकट किये गए जो कुछ प्रमुक अधरना मेरे भाई हम लोग को भी दवान नहीं बनना है जो एक जाम में आएगा हम वहीं फोकस्ट करेंगे सब चीज थोड़ी है यह भी जनकारी होना चाहिए क्या छोड़ना है क्या पढ़ना है जो पढ़ना है वो तने हम बताएंगे जो नहीं आगा हम फास्ट पढ़के निकल करना थेजिन दरने नियतिवाद किर दिया अब लोग नहीं बताते एक्जाम में याद करना है जील आप लोग बच्चा मरते थे आपकाशी खाजाता था रेट मतलब चुह आपको तर देता था देखें को अरे उपड़ आलवारी पर अखल है और देखें योग रेट हुआ सब का आप दिया जीलोगां को है ना तो रेट जील याद करेंगे नियातिवाद की ओधरना इसके अनुसार मानों जीवन को प्रकिर्थी पर पुर्णता निर्भर मना गया है अर्थात मानों का उनती उनती विकाश ऑनती एवं विकास किदर परियावरं पर ब्रनीरभर करता है किस पर ब्रनीरभर करेगा दूसरे सब्दों में रहेगा तो तो स्वक्ष हेल्थ रहेगा जब खराब में रहेगा तो आपका खराब हेल्थ होगा कि प्राकिर्थी ने मनुष्य को बनाया है और आंगे में बात करता हूं भाई तो याद करना इस अधारना में जैसे एक होता है तेख उसका भी पिता जी है नबोलते हैं मांस रॉफ मास्टर स्वाराना के नाम से किस grand को नाम से जानते किस grand को master of master grand कहते हैं comment में बताईएगा इंतिजार रहेंगे गुरु जी के गुरु जी किस grand को बुला जाता है एक जाम में पूछेगा भाई बताना जरूर है अब जाने कि आप लोग अच्छा से देखते हैं वीडियो हाँ इसके समर्थक हम बोल्ट एवं कार्ल रीटर जैसे भूगल वेता रहे इस अधरना की आलोचना विशेश रूप से फ्रांस के भूगेल वेताओं ने की थी पर नियत नियत समय आने पर नियति आपके जोली में भर देगी जैसे आपकी पत्रता होगा वैसा भान गोख या लेट शर्म्वल्ट में नाना ना मनुष्य पर्यावन को बनाया प्रांस वाला अलोचना कर दिया इस साइंटिस्ट को सब हम लोग आते हैं संभोवादी ओधरना बिडालडी लबलाज क्या नाम है बिडालडी लबलाज यानि पूछेगा जिस संभोवादी ओधरना किस ने दिया तो बोलेंगे बिडालडी जानते हैं यह वो मेरा दोस्त था उसको दस वर हुआ और उसका हो गया देथ उसका क्या हो गया देथ बोलेंगे बिडालडी लावे गयते लास को तो बिडालडी लाबलाज किस अधरना शंभववादी अधरना कौन है भाईया संभववादी हां देखिए यह इसका जश्ट उल्टा होगा नियतिवाद में यह बताया था कि पढ़ियावरन ही मनुस्त को बनाया है पढ़ियावरन एक्टिव है और मनुस्त निस्किरिये है लेकिन यह उलटकर वाज अधरना को जन्म दिये और इस अधरना के समर्थक में ब्रुंज इसा भुमें इसा फैब्रे और दिमांजिया वज़े से भूल वेता थे इसके अनुशार मानों को पढ़ियावरन का एक सकीरिये अभी करता देखिए उसका उलटके बाजी मार दिया ना वहां निस्किरिये अर्यति बाद मैं मनुश निस्किरिये था लेकिन संभववादी में मनुश क्या हो गया सकये अभीया मनुश जो है परियावरन को इतना परिवर्तित कर सकता है इस परिवर्तित परियावरन मनुष्य एवं उसके समाज धेतु अनुकूल हो जाए यानि मानों प्रकिर्टी पर विजय प्राप्त कर चुका है और उसमें हर प्रकार का परिवर्तन कर सकता है यह भी सही है वो भी सही है लेकिन एक्जाम में इसना है कि साइंटिस्ट बनना है क्या नहीं बनना है सिंपर याद करना नियक्तिवाद के अधाना रैट जिल दे दिया था और संभवाद हम सोची भी नहीं दिए दोस्तों बढ़ जाएगा लाने पड़े उसको हम बिडाल टेस्ट करवा दिये थे काईफाइड के लिए हो था लाने के फोन है मेरे पाद लाने जाए लास हम लेकर लास तो बिडाल टी लाबलास बिडाल टी लाबलास और क्या बोला बिडाल टी लाबलास की पर्यावरन के सकिरिये अभी करता मनुष्य है कौन है मनुष्य है तो उसका उलट करवाजी मरा किसका मियतिवाद के उल्टा हो गया संभवाद रैट जील के उल्टा हो गया बिड शरपर थम ने किया मृता है कि स्मभव है कि यृत कर लीजिए जाRIर याद अब आता है नौ नियतिवाद क्या है मेरे भाई उपर में था नियतिवाद यह नौ नियतिवाद इसमें बस साइंटिस्ट याद करेंगे किया अधरना दूनों ही अतिवाद अधरना को खंडर करती है ग्रीफित टेलर और ओएच के अस्पिर जैसे भूबलवेता ने प्रकिर्ति के एक पच्छे दोहन का अलोचना की और बताया की प्रकिर्ति का अत्यधिक दोहन बिनास काड़ी हो सकता है इन्होने प्रकिर्ति के संदर में अश्टोप रूपो और जाव की नीति अपनाने की कहा एवं बताया की प्रकिर्ति की अपनी सुनरता है अपनी सीमाय है अत्य हमें चाहिए कि हम प्रकिर्ति को समझने का परियास्त करें उसके बाद अपने विकाश नीतियों का निर्धरन करें वह वस्तुता पिकाव या सतत्त विकाश नौ नियतिवाद का अधरना से ही सबंद रखते वेभईवा जानता है कुछ आता ही है यह जाते कि रूको और जाओ की ओधरना कैसा ओधरना है नियतिवाद है संभवाद है नौ नियतिवाद है बोलेंगे नौ नियतिवाद है रूको और जाओ रूको और जाओ नौ नियतिवाद की ओधरना सीम्पल कोशन आता है किसमें है नौ नियति वादमे और दू भोगल वेता कौन दे ग्रीफित टेलर और ओएच के अस्पेट तो नहीं याद रहेगा तक काम चलेगा मेनी याद करना है रुकु और रुकु नत जाओ नौ नियति वेदिक में बुला गिया है ऐसा है ना तीसे भी याद रिखना है अ सांस्कृतिक निश्चयवाद के जनार कार्ल ओ सावर थे बहुत इंपोर्टेंट है सांस्कृतिक निश्चयवाद के ओधर ना प्रोफेसर कार्ल ओ सावर कार्ल ओ सावर कार्ल ओ सावर सांस्कृतिक रहेगा ना तब बोलेंगे कार्ल सांस्कृतिक में रह है ना कार्ल में र याद रिखेगा सांश्रितिक जो भी होता है तुछ में काल बहुत ज्यादे आता है काल लोग कोई बोताना है जो भी हो इसके अनुशार मानों अपनी अवसकताओं के अनुशार सांस्रितिक निष्चेवाद की अधार्णा विसेश रूप से अमेरिका में लोकृता क्या गिया है प्राप्त किया है अब एक उता और बचवे किया है उसका क्या नाम है भाई प्राश्थित्की ए अधारेना या अधारेना पारिस्थित्की के अधार गुत्र सिधानतों पर अधारित है यहां पर आप लोग गोड़ से सुनियेगा दूगो पोशन ग्रम पुरा च्छा पता है एक होता है पारिस्थित की तंत्र प्रास्थित की तंत्र रहेगा एजी टांसले मारेंगे तंत्र जब भी रहेगा तो टांस भी मालेंगे जब सिर्फ परस्थित्की रहेगा अन्रेश्ट हैकल क्या मालेंगे अर्रेश्ट हैकल नहीं लिखा हुआ है आप लोग जरूर लिख लीजिएगा यह पत्का आएगा एक्जाम में परस्थित्की तंत्र रहेगा एजी टांस ल लेकिन सिर्फ प्रस्थित्की धानच जी तो क्या बोलेंगे क्या बूलेंगे तो यहां पर लिख लेंगे क्या और तंत रहेगा तो क्या लिखेंगे तंत रहेगा एजी टांस ले लिखेंगे यह पक्ता आएगा एक्जाम में जो हम बोल देते हूं वह इबे करेगा यहां पर घंफाल्दू बताते ही नहीं है यह ओधारना परिस्थित्की के अधार्वुत सिधान पर अधारित है यह मनुष्य एवं प्रकृतिक पडियावरन के मद स्वहाद्र पूर्ण सबंदों पर बल देता है इसकी अनुशार मनु मतलब क्या बोल रहा है कि एक समझस इस्तिती होना चाहिए एक शमान इस्तिती होना चाहिए और आबलंबन का स्वंद होना चाहिए ना कि बीनास के उदेश से हम लोग करेंगे प्रास्थित्की अधार्वन में मनुष्य सभी जीवों में स्रिष्ट है मनुष्य कितने लाख लेकिन परियावरन को भी बचाना है अगर बिल्डिंग है तो उसके चत पर रोप दीजिए प्लांट अब उसके उपर प्लांट लगा दीजिए उससे भी बचेगा अब आंगे आते हैं तो याद रिखेगा उससे इस ग्रह के प्रबंद की भूम का अपिछित है या आजानते हैं एक जमवगा में आयेगा न घुला मारेंगे लेकिन नहीं पर्या और ऋन एक बंध में एक अश्याय साधनाधं एक बात बता ये कि पर्यावरन में जो चीजे सीमित है कि नहीं कोई भी चीजे भाई या लकरी है दोहन करके खतम कर रहें तो समाप्त होगा कि नहीं तो एक कुलोज है कि किसी चाचा लोग से पुछिएगा जो नहीं जानते हैं ना उनसे पुछिएगा सिंपल कोशन कि बताओ तो भाईवा कि खुला तंत्र है कि बंद तंत्र है हम लोग खुला मारके लगव गलत देलुए बुक वामें अने भाई भूक गलत नहीं देता है बूक सही देता हम लोग पड़बे नहीं करते हैं अच्छा से या लिखा ले छोटे-छोट्रे अच्छ बंद तंत्र वरना है और इसका संसाधन क्या है सिमित है जिनके निवान की प्रकिरिया धीमी है अतह इन संसाधनों का उपयोग उचित तरीके से और विबेक पूर्ण होना चाहिए ऐसा नहीं कि आपके पास संसाधन है तो जो मन करे ओ कर देंगे नहीं विबेक पूर्ण IQ इक्क्यूपाबर की बात होती है कोई भी काम करना चाहिए मेरे साथ ही हो उचित तरीके से और विबेक पूर्ण हुना चाहिए याद रिखिएगा ये ही बात याद रखना है कि परिया अवरन एक बंध करियाविधी होती है जिसे होमियों किर्याविधी कहते हैं मनुष्य अपने इसमें पडिवर्तन करता है जब यह पडिवर्तन सहन सीमा से अभिक हो जाता है तो धीवीन धियावन समस्याएं उत्पन होती है जो मनुष्य सहित पुड़े प्रकिती के लिए बिनासक होती है आपको पता है ना महाभरत देखें होंगे तो कृष्ण भारवान बोलते हैं निनानवे भात को सहलेंगे जैसे ही सौमावर गाली दिया गया निकाले सुदरसन चक्र और मूरी को खामुस कर दिये तो याद रिखेगा उस तरह से पडियावरन है अब इतना भी मत दोहन कर दीजिए कि हम लोग के यहां भुकंप आ जाए हम लोग को समुद्र के पानी से पुड़ा ये भूमी क्या हो जाए खत्म हो जाए बिनास हो जाए तो एक इनसान 84 लाखियोनी में सबसे वेश्ट है तो हम लोग को जो भी सांसाधन है पुछित तरीके से और विवेक पुर्ण होना चाहिए और मनिस नहीं तो मनुस्य सहित पुड़े प्रकिर्ति के बिनास हो जाएगा और राष्ट का विवेक शेवं इस्थिर्ता प्राष्थित ये इस्थिर्ता पर निर्भर करती है अमेरिका की प्रसिद्द भूगजय वेता जाति मिस सेमबल की अनुशार मानों अपने ogran की मिस दिजी नाम था सेंबल क्या बोली मानों अपने परियारन की उत्पति पती है अब आगे चाल्स डार्वीन मानों अपने परियारन मने संघर्स करके वर्त्मान सिर्व में पहुंचा there नहीं पढ़े हैं क्या सर्वाइबल ओफ फिटेश अर्वाइबल का मतलब होता है क्या जीवन है ना जीवन गार्प जीमन यापर करना होता है तो शंगर्स की बारे मदायते चाल्स डार्वीन और याद रखना है मेरे भाई सतत्विकाश क्या नाम है सतत्विकाश यहां तक कड़कर इसको छोड़ देंगे सतत्विकाश के मैं बात करता हूं सतत्विकाश की बात करता हूं इसका फूले पुरम क्या होता है बहुर से सुनियेगा आई फोर इंटर्नेशनल यू फॉर यूनियन फोर मतलब ऐसे हैं इसी को बोलते हैं आई यू अपने रिपोर्ट विष्ट्व सरक्षा रहनिती में किया था और उनिश्व सतासी में कभी मेरे भाई उनिश्व सतासी में डबलू सी इडी वर्ल्ड कमिशन और इन्वार्मेंट एंड डेवलप्मेंट में आबर कॉमन फ्यूचर नामक रिपोर्ट में इस सब्द की परिभासा और कार्शपतिती की ब्याक्या की जिसे की यू एन ओने सभिकार कर लिया और यू ने क्या सब्द कर गुआ है मिरे बाई जरूर बताना है कोमेंट बॉक्स में छोटका डिट के साथ इस रिपोर्ट की अनुसार सतक्त विकाश पर वह विकाश जिसके अंत्रत भावी पीडियों के लिए अब सक्ताओं के पूर्ति करने की च्छमताओं से समझता किये बीना वर्त्मान पीड सबसे इंपोर्टेंट फिर से एक के बात आगिया यार इसे ही कौन समिलन के नाम से जानते हैं और प्रतिपूर्ण समर्थन व्यक्त किया गया अजेंडा 21 यह तो सबको पता ही है अब प्लस एजेंडा 21 1912 में अब 20 साल जोनें तो फिर आ जाएगा क्या रियो 2012 में फिर वही तो लिख रहा है non is costly कोर फर्माईए है सत्त विकास लंच एक नमेरी ना कुछ यदे नहीं होता है तो याद कर लेना है कि भ्रंट लैंड होगा सतत्विकास 87 आप प्रोशी से पुछ किजिएगा नहीं बताएगा पुछिया कि बताऊ अप्राइन सतत्विकास प्राकिर्तिक संसादुनों की उपयोग के अस्तंदर में अंतर पीडिगत संबेधना सिल्ता की अब मैं दो मिनेट समय लेंगा भाई और पुछ लुता हूं आप लोग बताईए कि प्रास्थित्की रहेगा तो क्या होगा रजनेश प्रास्थित्की का कोज कौन किया है कर ने किया है और प्रास्थित्की तंत्र रहेगा तांस ले और मेरे भाई बताओ तो भाई सिंपल को जो है कौन दिया वह थरा आदमी दिया है ना इसको हम यहीं पर इंड करते हैं जरूर भाई बताना लाइक शेयर सब्सक्राइब अबस्त करना धन्य बाद